नमस्कार, स्वागत है आपका Samachar Express में। मैं आपके साथ नेहा वर्मा। नया वित्त वर्ष आम आदमी को तगड़ा झटका देने के साथ शुरू होने के आसार बन रहे हैं। दरअसल 1 अप्रैल 2021 से रोजमर्रा की इस्तेमाल वाली चीजों में महंगाई का तगड़ा झटका लगना तय माना जा रहा है। नए वित्त वर्ष में दूध, बिजली, एयर कंडीशनर्स, मोटरसाइकिल से लेकर स्मार्टफोन और हवाई सफर तक महंगा हो जाएगा। इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के दाम भी नए वित्त वर्ष में बढ़ जाएंगे। आइए जानते हैं कि 1 अप्रैल 2021 से ऐसी कौन-कौन सी चीजों के दाम बढ़ रहे हैं जो आम आदमी का बजट बिगाड़ सकते हैं। दूध के दाम में की जा सकती है बढ़ोतरी। नए वित्त वर्ष के पहले दिन से दूध के दाम बढ़ने के आसार हैं। कल यानी 1 अप्रैल से आपकी जिंदगी में महंगाई का तगड़ा झटका लगने वाला है। दूध, बिजली और सफर सब कुछ महंगा हो जाएगा। अब तक अकेले ही महंगाई का घूंट पी रही कंपनियों ने अपने हाथ खड़े कर दिए हैं। अब महंगाई का बोझ ग्राहकों पर डालने की तैयारी है। तो चलिए एक एक करके देखिए कि महंगाई कहां-कहां से आपकी जेब काटने की तैयारी कर रही है। दूध के दाम बढ़ा दिए गए हैं। ऐसे में घी, पनीर और दही समेत दूध से बने सभी उत्पादों की कीमत बढ़ सकती है। इसके साथ ही बिहार के लोगों को 1 अप्रैल 2021 से बढ़े हुए बिजली के बिल का झटका भी लग सकता है। राज्य में बिजली की दरों में 9 से 10 फीसदी बढ़ोतरी किए जाने की उम्मीद है। वहीं लागत में बढ़ोतरी के कारण कार और बाइक की कीमतों में वृद्धि होना करीब करीब तय माना जा रहा है। कार बाइक खरीदना अब महंगा होगा। मारुति, निसान जैसी कंपनियों ने अपनी कारों के दाम बढ़ाने का ऐलान किया है। 1 अप्रैल से इन कंपनियों की कारें महंगी हो जाएंगी। हालांकि ये बढ़ोतरी कितनी होगी इसका खुलासा अब तक ऑटो कंपनियों ने नहीं किया है। कार कंपनियों का कहना है कि बीते काफी समय से उन्हें महंगे कच्चे माल का बोझ उठाना पड़ रहा था, लेकिन अब उन्होंने ये बोझ ग्राहकों पर डालने का फैसला किया है। एसी फ्रिज की ठंडी हवा भी महंगी होगी। इस साल गर्मी के मौसम में एसी या फ्रिज खरीदने वालों पर महंगाई की मार तय है। 1 अप्रैल से एसी कंपनियां कीमत में बढ़ोतरी का ऐलान कर रही हैं। कंपनियां कच्चे माल की कीमतों में हो रही बढ़ोतरी के चलते एसी की कीमत बढ़ाने की तैयारी कर रही है। एसी बनाने वाली कंपनियां कीमत में 4 से 6% बढ़ोतरी की योजना बना रही हैं, यानी प्रति यूनिट एसी की कीमत में 1500 रुपए से 2000 रुपए की बढ़ोतरी हो सकती है।
एक अप्रैल से टीवी भी महंगा। एक अप्रैल 2021 से टीवी खरीदना महंगा हो जाएगा। बीते आठ महीनों में ही टीवी की कीमतें तीन से चार हजार रुपए तक बढ़ गई हैं। टीवी मैन्युफैक्चरर्स ने टीवी को भी पीएलआई स्कीम्स में लाने की मांग रखी है। एक अप्रैल 2021 से टीवी की कीमतों में कम से कम दो से तीन हजार रुपए की बढ़ोतरी होगी। एक अप्रैल से महंगा होगा हवाई सफर। हवाई सफर करने के लिए अब आपको ज्यादा जेब ढीली करनी होगी। सरकार ने घरेलू उड़ानों के लिए किराए की न्यूनतम सीमा पांच परसेंट बढ़ाने का फैसला किया है। एक अप्रैल से एविएशन सिक्योरिटी फीस यानी एएसएफ भी बढ़ने वाली है। एक अप्रैल से डोमेस्टिक फ्लाइट्स के लिए एविएशन सिक्योरिटी फीस दो सौ रुपए होगी। फिलहाल ये एक सौ साठ रुपए है, जबकि इंटरनेशनल फ्लाइट्स के लिए फीस 5.2 डॉलर से बढ़कर 12 डॉलर हो जाएगी। नई दरें 1 अप्रैल 2021 से लागू हो जाएंगी। एक्सप्रेसवे पर सफर करना पड़ेगा महंगा। आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे पर सफर और महंगा होने जा रहा है। उत्तर प्रदेश एक्सप्रेसवे औद्योगिक विकास प्राधिकरण बोर्ड ने वर्ष 2021 से 22 के लिए नई दरों की मंजूरी दे दी है। कम से कम पांच रुपए और ज्यादा से ज्यादा पच्चीस रुपए की बढ़ोतरी की गई है। नई दरें एक अप्रैल से लागू होंगी। बिजली के लिए चुकाने होंगे ज्यादा दाम। जी हां, लोगों को एक अप्रैल से बिजली के ज्यादा बिलों का झटका लगने वाला है। लोगों को एक अप्रैल से बिजली के बिल ज्यादा चुकाना पड़ सकता है। बिजली विभाग के मुताबिक साउथ और north Bihar power distribution company ने बिजली की दर में 9 से 10 परसेंट की बढ़ोतरी का प्रस्ताव दिया है। अगर इस प्रस्ताव को मंजूरी मिल गई तो बिहार में बिजली के रेट बढ़ जाएंगे।
ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री, और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।